नमस्कार, आप देख रहे हैं AB Star News. मैं हूं आपके साथ सपना वर्मा। वक्त हो चला है बॉलीवुड धमाल का। बॉलीवुड धमाल जहां हम आपको बताते हैं बॉलीवुड से जुड़ी कुछ लेटेस्ट और चटपटी गॉसिप्स के बारे में। खबर मलाइका अरोड़ा की बहन से जुड़ी है। मलाइका अरोड़ा की बहन अमृता का आज जन्मदिन है, जिसको लेकर मलाइका अरोड़ा ने सोशल मीडिया पर एक प्यारा सा पोस्ट शेयर किया है। इस फोटो को बहुत से लोग लाइक कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर ये फोटो तेजी से वायरल हो रही है। आपको बता दें कि एक्ट्रेस अमृता अरोड़ा आज अपना इकतालीसवां जन्मदिन मना रही हैं, जिसको लेकर उनकी बहन मलाइका ने उन्हें बेहद ही खास अंदाज में जन्मदिन की बधाई दी है। उन्होंने बधाई देते हुए केक कटिंग के साथ एक खूबसूरत तस्वीर सोशल मीडिया पर डाली है। इन तस्वीरों में गर्ल्स गैंग दिखाई दे रही है। इन फोटो में अमृता केक काटती हुई नजर आ रही है। इसका मतलब ये है कि रात से ही अमृता का बर्थडे सेलिब्रेशन शुरू हो गया था। इस मौके पर मलाइका और अमृता अरोड़ा की बेस्ट फ्रेंड करिश्मा कपूर और करीना कपूर भी साथ में नजर आ रही है। मलाइका, अमृता, करिश्मा और करीना की दोस्ती के बारे में तो हर कोई जानता है। हर मौके पर ये लोग एक साथ मिलकर सेलिब्रेशन करते दिखाई देते हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस प्रीति जिंटा का आज जन्मदिन है। इसको लेकर सोशल मीडिया पर उनके फैंस उन्हें बधाई दे रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रीति जिंटा का आज सैंतालीसवां जन्मदिन है, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर उन्हें बधाई देने का सिलसिला बरकरार है। एक्ट्रेस का जन्म तेरह इकतीस जनवरी साल 1975 को शिमला में हुआ था। अपने डिम्पल की वजह से फेमस बेहतरीन एक्ट्रेस काफ़ी समय से बॉलीवुड से दूर हैं। प्रीति जिंटा ने अपने करियर में कई हिट फिल्में दी हैं और कई अवार्ड भी अपने नाम किए हैं। अपने करियर में प्रीति जिंटा ने हिंदी फिल्मों में लगभग सभी अभिनेताओं के साथ काम किया है, लेकिन पर्दे पर उनकी सबसे ज़्यादा दिलचस्प जोड़ी सलमान खान के साथ ही देखने को मिली। उनकी फिल्म चोरी चोरी चुपके चुपके उनकी बेहतरीन अदाकारी को दिखाती है, जो कि उस वक्त काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी हुई थी। बॉलीवुड एक्टर फरहान अख्तर जल्द ही शादी के बंधन में बनने वाले हैं।
वो लगातार सुर्खियों में है। शिवानी सिंगर के साथ उनके चर्चा के बाद आपको बता दें कि एक्टर फरहान अख्तर जल्द ही शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। इसको लेकर सोशल मीडिया पर कई सारी खबरें हैं। वहीं इसी बीच खबर सामने आई कि फरहान अख्तर फरवरी में कोर्ट मैरिज करेंगे, लेकिन सूत्रों की माने तो कोर्ट मैरिज के बाद फरहान अख्तर ग्रैंड वेडिंग का प्लान बना रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फरहान और शिबानी ने कोर्ट मैरिज करने के बाद अप्रैल में ग्रैंड वेडिंग का फैसला लिया है। हालांकि इस बारे में अभी तक उनकी तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं किया गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए फरहान अख्तर और शिबानी दांडेकर ने फरवरी में कोर्ट मैरिज करने का फैसला लिया था। हालांकि अब खबरें आ रही है कि कोविड के हालात पहले से कुछ बेहतर हो रहे हैं, इसीलिए कपल अप्रैल में ग्रैंड वेडिंग का प्लान बना रहा है। शादी में कई सेलिब्रिटीज शामिल हो सकते हैं। हालांकि शादी समारोह के दौरान कोविड नियमों का पालन किया जाएगा। कलर्स का सबसे मशहूर सीरियल नागिन सिक्स अब जल्द ही आने वाला है। इस सीरियल में नजर आएंगी बिग बॉस पंद्रह की विनर। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिग बॉस पंद्रह की विनर तेजस्वी प्रकाश अब जल्द ही नागिन सिक्स में नजर आएंगी। इसको लेकर प्रोमो सामने आया है जिसमें एक्ट्रेस नागिन बनी नजर आ रही है। वहीं इसका खुलासा बिग बॉस के फिनाले में भी हो गया था। वहीं बिग बॉस से निकलकर तेजस्वी सीधे नागिन के सेट पर पहुंच गई। जाहिर है कि अब उनके फैंस नागिन सिक्स के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। वैसे अभी वो बिग बॉस से बाहर निकलकर अपने असली घर में जीत का जश्न मना रही हैं। एक्टर अल्लू अर्जुन की मूवी पुष्पा इन दिनों काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। पुष्पा कमाई के मामले में सारे रिकॉर्ड तोड़ती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर पुष्पा को लेकर तमाम तरीके की चर्चाएं जारी हैं। आपको बता दें कि फिल्म पुष्पा हिंदी सर्किट में अभी शानदार कमाई करती दिख रही है। कोरोना काल के बावजूद भी ओटीटी स्ट्रीमिंग के बावजूद फिल्म थिएटर तक दर्शकों को लुभाने में कामयाब रही। फिल्म ने सातवें हफ्ते में शानदार कमाई करते हुए 100 करोड़ रुपए के क्लब में एंट्री मार ली है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म ने सातवें हफ्ते में दो दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए की कमाई करते हुए 100 करोड़ रुपए के क्लब में एंट्री ली है। ये आंकड़ा नेट कमाई का है। फिल्म छठे हफ्ते तक सत्तानवे दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए जुटा चुकी थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म को शुक्रवार और शनिवार को ही एक दशमलव दो जीरो करोड़ रुपए की कमाई हुई।
बॉलीवुड धमाल में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AB Star News. नमस्कार।